दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Trouble Sending Check Options इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। अगर आप एसएमएस कर रहे हैं किसी को या कह लो मैसेज कर रहे हैं, लेकिन आपका मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, आपको यहाँ पर एक एरर मिल रहा है Trouble Sending Check Options, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करते हैं, ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। वीडियो आपको स्किप नहीं करना है। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है और अपने मैसेज ऐप को अपडेट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना है, यहाँ आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, आपको इस सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर ऊपर में आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट, इन तीनों में से एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। यहाँ पर आपको मैसेज ऐप को ढूंढ लेना है। मैसेज ऐप आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है तो मैसेज ऐप की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो जाएगी। लेकिन अगर आपको इस तरह से सेटिंग नहीं मिल रही है तो एक दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। आपको मैसेज ऐप पर एक सेकंड के लिए दबाना है तो यहाँ पर कुछ सेटिंग्स निकल कर आ जाएगी। आपको यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करना है या यहाँ पर आपको ऐप इन्फो का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ऐप इन्फो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐप इन्फो पर क्लिक करेंगे या आई बटन पर क्लिक करेंगे तो मैसेज ऐप की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप पर क्लिक करना है, ये ऑप्शन आपको नीचे भी मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज यूजेस में आना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर डेटा डिलीट कर देना है। इससे आपका कोई भी एसएमएस डिलीट नहीं होगा, ठीक है। इतना काम आपको करना है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है, आपको मैसेज ऐप को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, एग्री पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको दोबारा से मैसेज सेंड करके देखना है कि मैसेज सेंड हो रहे हैं या नहीं। जैसे कि हम मैसेज सेंड करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज अभी भी सेंड नहीं हो रहे हैं, यहाँ पर Trouble Sending का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों सारी सेटिंग करने के बाद भी अगर आपको यहाँ पर इस तरह से एरर दिखाई देता है Trouble Sending का, तो फिर दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपके फ़ोन में एसएमएस पैक खत्म हो चुका है, आपके फ़ोन में जो रिचार्ज है वो ख़त्म हो चुका है, तो आपको तुरंत रिचार्ज करवा लेना है। या हो सकता है आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो आपको ये दो प्रॉब्लम की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपके फ़ोन में रिचार्ज नहीं होगा या फिर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं होगा तो आपका एसएमएस सेंड नहीं होगा, मैसेज सेंड नहीं होगा, Trouble Sending का एरर दिखाई देगा, तो आपको फ़ौरन रिचार्ज करवा लेना है, तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।